असलाम अलेकूम वीवर्स कैसे हैं आप सब आई होप के आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआउंस से मैं भी एक्तम ठीक हूँ तो आईए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो मैं आज आपके साथ शेयर करने लगी हूँ मटर पनीर की सबजी और फूली फूली पूरियां और मैंने बनाई हैं नाश्ते में गोबी की पकोड़ियां तो आई ये वीडियो शुरू करते हैं तो मैंने ये एक गोबी का फूल लिया था और उसको मैंने अच्छे से कट कर कर लिया था मैंने अच्छे से इसको रब कर लिया था मैंने और अच्छे साफ वाटर से की बार ने क्लीन किया हैं इसे उसके बाद मैं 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 손पा स्ल practically है और एक वार इसे से फिर में पाने गरम करने के लिए रख दिया है कि जिसमें में 2-3 मिटे के लिए गोपट कुप करऊए हैं и और यह चुट है और धियान रखें इसको 2-3 मिनिट ही हमें कुक करना है उसे ज्यादा हमें इसे ओवरकुक नहीं करना है और इसमें मैं थोड़ा सा एड़ करूंगी थोड़ा सा सॉल्ट और मैं इसे कवर करके तो से टीन मिनिट के लिए रख दूंगी तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं हमारी गोबी को बॉइल होते हुए तो हम इसे अच्छे से रिंस कर लेते हैं तो मैंने इसका एक्ष्ट्र वाटर निकाल लिया है उसके बाद मैंने इसे एक बावल में कर लिया है और अब हम इसमें एड़ करते हैं सारे मसाले तो मैंने कुछ करीपत्ता लिये हैं उनको अच्छे से वारिक चॉप कर लिया है और इसके बाद मैंने इक बावल में चार से पांच चमच रिफाइंड ओईल लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा रैड कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एड़ कर लिया है और इसमें मैंने करी फ्लैक्स डाले हैं और थोड़ा सा मैंने इसमें अरा रोट डाला है उसके बाद मैंने डाले हैं इसमें फोर और इसमें मैंने तीम से चमच एड़ किया है बेशन और इसमें थोड़ा सा मैंने डाला है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें टेकिंग सोड़ा और थोड़ा सा मैंने एड़ किया है इसमें आमचूर पाउडर और मैंने इसको अच्छे से मीक्स कर लिया है यह देखें इसको अच्छे से हम मीक्स कर लेंगे और जैसे कि आपको अगर इसमें लगे कि इसमें ओइल कम है तो आप इसमें थोड़ा सा वाटर भी एड़ करके इसका स्मूध पेस्ट बना सकते हैं उसके बाद मैंने इसको अच्छे से मेरिनेट किया है तो मैं इसको अच्छे से मीक्स कर लूँगी वो भी हमारी बॉइल है तो इसलिए इसको हमें हलके हाथों से ही मिक्स करना है वनना यह ज़्यादा मैस्टी हो जाएगी तो यह हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है इसमें मैंने थोड़ा सा और और मिक्स किया है एक चमच थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर जो कि मैंने इसकिप कर दिया था मैं भूल गई थी तो मैंने यहाँ पर इसमें एड़ किया है हल्दी पाउडर इससे एक अच्छा सा कलर पकोड़ी में आ जाता है किसी भी तरह कि आप पकोड़ियां बना रहे हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर एड़ करने से इसका कलर बहुत ही प्यारा आता है थोड़ा साइस में सॉल्ट एड़ किया था मैंने मुझे सॉल्ट थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा सॉल्ट भी इसमें आड़ किया था अब इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लूँगी आप चाहें तो कुछ टाइम के लिए से मैरिनेट करने के लिए रख सकते हैं बट मैंने नाश्टे के लिए बनाने जा रही थी तो मैंने इसको हैंड टो हैंड ही बनाया है मैंने से मेरिनेट करने के लिए नहीं रखका है तोichen रखने के लिए पहले ही रख दिया था और यह मनें बस्टर्ड ऑई को यूज पर समय और मैं इन्हें के लिए मैं डालते जाऊंगी और फ्लेम को हमें हाई ही रखना है अब में इनको अच्छा से फ्राइं होने तक भून लूंगी जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाएं लाइट गोल्डन ब्राउन जादा हमें इन्हें डाक बाउन नहीं करना है तो दूसरे साइट पर मैंने दूद बॉइल करने के लिए रख दिया है और इनको हमें अच्छे से ही पकाना है वरना यह अच्छी नहीं रहनी चाहिए वैसे तो यह हमने इनको बॉइल किया हुआ है बट फिर भी इन में अच्छा सा एक क्रिस्पनेस आना चाहिए तब तक हम इनको फ्राई करेंगे तो हम सेकिंड बैच ओफ पकोड़ी डार लेंगे इसमें उसके बाद इनको भी हम अच्छे से प्राई करेंगे यह देखें मैंने सारी सारा बैटर इसमें एड़ कर लिया है और अच्छे से फ्रीन को एक बार फिर से फ्राई कर लोंगी मैंने से प्राई करेंगे तो यह देखें पकोड़ियां बनकर हमारी रेडी है और अब हो चुगा है हमारा लंच टाइम तो मैं बनाने जारी हूँ पानीर मटर की सबजी तू यह देखें मैंने प्यास अदरलक और लेशन को कट करकर रख लिया है और यह मैंने पानीर को भी च्छोटे पीसे में कट कर जोइनख के रख ले हैं इसकी मुझे प्योरी बनानी है और ये कुछ मर्तर मैंने लिये हैं तो ये राई गैस पर रग दी है और मैं थोड़ा सा ऐलिस में गरम करूँगी कि मैंने थोड़ा सा ओईल इसमें डाल लिया है तिन से चार चमच और इसमें मुझे ये शेलो फ्राई करनी है प्यास और अद्रग और लहसुन और इसको मुझे अच्छे से फ्राई करना है और मुझे इनल लाइट पिंक ही करना है मुझे इने जादा पकाना नहीं है तो इसलिए मैंने पांस से चै मिनट ही इने फ्राई करूंगी मीडियम फ्लेम पर कि देखें प्यास हमारी अलमुस्ट हो चुकी है और यह मैंने देखो डार्क नहीं किया है इनको जरा भी तो यह लाइट पिंक हुई है और यह मैंने इनको निकाल लिया है और मैं इने ग्राइंड कर लोंगी स्मूध पेस्ट बना लूँग एक अगर आपको लगता है और म लिया को पेस्ट बनाते ताइम तो आप भी कर सकते हैं थोड़ा सा गरम मसाला एड किया था थोड़ा जीड डाला था मैंने इसमें चार से पांच लोंग डाली थी और 3-4 लाइची डाली थी आप अपने अपोर्डिंग डाल सकते हैं अगर आप ज्जादा तीखा पसंद कर तो आप सिंपल वाला रैचिली पाउडर भी एड़ कर सकते हैं बट मैं ज्यादा तीखा नहीं पसंद करती हूं तो मैंने कश्मीरी लाल विर्च एड़ किया है इसमें इसे कलर बहुत ही प्यारा आता है तो इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी एड़ किया है हाफ टेबल स्पून और वन टेबल स्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर एड़ किया है और मैंने इनको अच्छे से भून लिया है मीडियम फ्लेम पर मैंने इनको रखा है हम इनको अच्छे से सोटे कर लूँगी अब मैंने जो को टमैटो लिये थे उसकी मैंने दर दरी सी प्यूरी बनाई है मैंने ज़्यादा इनको बारिक पेश नहीं बनाया है तो मैंने उनको मोटा मोटा पीस लिया था तो इसको भी सारे मसालों के साथ अच्छे से कुक कर लूँगी और यह मैंने थोड़ा सा सॉल्ट एड़ किया है इसमें और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी सभी मसालों को और इसमें मैंने थोड़ा सा परनीर मसाला एड़ किया है और इसको अच्छे से में एक बार मिक्स कर लूँगी और सिंपल हम जब अधरक और प्यास का पेश्ट बनाते हैं उससे ज़्यादा इस वाली ग्रेवी में फ्राई की गई प्यास और अधरक और लैसुन वाले पेश्ट में ज़्यादा टेस्ट आता है तो एक बार ट्राई जरूर किजिएगा उसको फ्राई करके ही ग्रेवी बनाकर उसमें मसाला एड़ किजिएगा और मैंने ये थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डाली है इसमें और अुर्बर ऑड़े हैं तो दो से तीन मेंटेशक पत्त डाला है इसमें और इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हाता है और ये मैंने यहां लगी हूँ पूर्या बनाने के लिए तो मैंने थोड़ा सा आटा लिया है, मैंने मैदा का यूज नहीं किया है, तो मैंने थोड़ा सा आटा लिया है, उसमें मैंने डाली है कुछ अजवाइन, हाथ से मैंने अच्छे से उनको क्रश कर लिया था, और मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला था, और उसके बाद मै मैंने उसमें थोड़ा सा सॉल्ट एड किया है और मैं उसको आट्टा बून लोगी और यह मसाला हमारा अच्छे से रेडी हो गया है जितना वाटर आपको एड करना है अपने अगॉर्डिंग वाटर एड कर सकते हैं और उसमें हम पकने के लिए हमने उसको रग दिया है इसके बाद मैंने इसमें पनीर भी एड कर दिया है और फ्लेम को हम लोग करके रख देंगे और यह देखें 15-20 मिनिट इसको पकते हुए हो गए है और यह डिश हमारी रेडी है मटर पनीर की रेसिपी देखें कितनी प्यारी लग रही है कितनी यमी लग रही है और यह वाकई में टेस्टी बनका तयार हुई थी तो अब हम लगे हैं पूरिया बनाने के लिए तो मैंने ओईल गरम कर लिया है तो जल्दी जल्दी अब मैं पूरियां बना लोगी और रेसिपी ट्राइज जरूर कीजिएगा बहुती टेस्टी बनका तयार हुई थी और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइए कीजिएगा शेर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अल्ला हाफीज कीजिएगा श्याल वीजश जच्छी लगी बनका मेंट' तो प्लीजेगा बनका में इच्छी लगगा वीजश ना भूलें वीजश प्लीजश बनका शबर हुईगा श्याल झाल